स्टूडेंट, अगर आपको याद हो तो पिछले लेक्चर में हमने ह्यूमन के ब्रेन के स्ट्रक्चर एंड function को डिस्कस किया था और आज हम डिस्कस करेंगे Spinal Cord. लेकिन Spinal Cord को डिस्कस करने से पहले जो हमारा प्रीवियस लेक्चर था जिसमें मैंने ह्यूमन के ब्रेन एंड स्ट्रक्चर को डिस्कस, ब्रेन के स्ट्रक्चर और function को डिस्कस किया था, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं। तो पहले हम इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को जो है वो डिस्कस कर लेते हैं। तो ये कुछ शॉर्ट क्वेश्चन है जो कौन से टॉपिक से रिलेटेड हैं, जो ह्यूमन ब्रेन से रिलेटेड हैं। जब आप शॉर्ट क्वेश्चन की प्रिपरेशन कर लेते हो तो शॉर्ट क्वेश्चन के साथ ही आपके जो है वो एमसीक्यूज की प्रिपरेशन भी हो जाती है। तो देखें यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, enlist the part of fore brain, यानी फोर ब्रेन के पार्ट को आप इनलिस्ट करें, फोर ब्रेन के पार्ट्स के आप नाम बताएं। तो according to federal board, federal board ने जो फोर, फोर ब्रेन के पार्ट बताए हैं आपकी बुक में, एक तो सेरिब्रम है, दूसरा जो है इसके अंदर जो है वो आपके पास थैलेमस आ जाता है, और तीसरा क्या है, तीसरा जो है लिम्बिक सिस्टम। फिर लिम्बिक सिस्टम में भी हाइपो, हाइपोथैलेमस, हाइपोकैम्पस और एमिगडाला, ये आ गए किसके पार्ट्स हो गए, ये पार्ट्स हो गए फोर ब्रेन के। उसके बाद कहता है name the parts of hind brain, hind brain के जो है वो पार्ट्स बताएं। तो आपको पता है हाइंड ब्रेन के जो पार्ट्स हैं, एक तो मेडुला ओब्लोंगेटा था, दूसरा पोन्स था, और उसके साथ तीसरा क्या था, सेरिबेलम। ये तीन पार्ट हो गए किसके, ये तीन पार्ट हो गए हाइंड ब्रेन के। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, question number three, name three parts of brain which are involve in storage of memory, यानी ब्रेन के ऐसे तीन पार्ट्स के नाम बताएं या ब्रेन के अंदर जो ऐसी थ्री स्ट्रक्चर्स हैं उनके नाम बताएं जो कि किससे रिलेटेड हैं, जो कि मेमोरी को स्टोर, स्टोर का करने का काम करते हैं। तो आपको पता है इन तीन पार्ट में सबसे पहला पार्ट जो है वो सेरिब्रम है। आपको पता है सेरिब्रम जो है वो शॉर्ट टर्म मेमोरी जो होती है हमारी स्टोर होती है कहाँ, सेरिब्रम में। फिर हाइपोकैम्पस है जिसमें लॉन्ग टर्म मेमोरी स्टोर होती है। इसके अलावा एक और पार्ट है सेरिबेलम जिसमें मेमोरी स्टोर होती है, मुख्तलिफ बिहेवियर्स होते हैं जिनकी जो मेमोरी होती है वो कहाँ स्टोरेज होती है, सेरिबेलम में। तो इसका मतलब हमारे पास ये तीन पार्ट हो गए हमारे ब्रेन के, ये तीन स्ट्रक्चर्स हो गई हमारे ब्रेन की जो किस चीज में इन्वॉल्व होती हैं, जो मेमोरी को स्टोर करने का काम करती हैं। Write down the function of corpus callosum. सबसे पहले कह रहा है कॉर्पस कैलोजम का जो है वो आप क्या लिखें, आप function बताएं। तो कॉर्पस कैलोजम का जो function है मैंने आपको बता चुका था कि ये आपका राइट सेरिब्रम है और ये लेफ्ट सेरिब्रम है। राइट और लेफ्ट सेरिब्रम को आपस में कनेक्ट करने का जो काम करता है वो कौन करता है, वो करता है कॉर्पस कैलोजम। तो what is its function, to connect right cerebrum with left cerebrum.
And from which part of neuron they are made up of. और आपको पता है कि ये जो कॉर्पस कैलोसम होते हैं ये किसके बने हुए होते हैं, न्यूरॉन के कौन से पार्ट के बने होते हैं, एक्सॉन के बने हुए होते हैं। मतलब ये सेल बॉडीज के नहीं बने हुए होते, ये किसके बने होते हैं, ये एक्सॉन के बने होते हैं। सेल बॉडीज तो इनकी यहाँ पर किस कौन से वाले मैटर में पड़ी होती है, इसका जो grey matter होता है सेरिब्रम का यहाँ पर मौजूद होती है। तो इसका आंसर क्या होगा कि ये किस चीज में फंक्शन इंटरकनेक्ट कर रहा है, कम्युनिकेट, कम्युनिकेशन में हेल्प करता है राइट और लेफ्ट सेरिब्रम में। और दूसरे इस, इस क्वेश्चन का जो दूसरा पार्ट है कि ये किस चीज के बने हुए होते हैं, तो ये किसके बने होते हैं, ये न्यूरॉन के एक्सॉन के बने होते हैं। How many ventricle are present in brain, brain के अंदर कितने वेंट्रिकल मौजूद होते हैं? तो मैं आपको बता चुका हूँ ब्रेन के अंदर जो कैविटीज होती हैं, जो सी एस एफ यानी सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड से भरी होती हैं, तो वो कितनी होती हैं, टोटल फोर होती हैं। हमारे ब्रेन में टोटल फोर जो है वो क्या मौजूद होते हैं, how many ventricle are present, four ventricle जो है वो मौजूद होते हैं। और in which part of main, in which main part of brain they are located, यानी ब्रेन के जो तीन मेन पार्ट हैं, मतलब फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन, ये कहाँ पर लोकेटेड होती हैं? तो आपको पता है कि जो टू वेंट्रिकल्स होते हैं, फर्स्ट एंड सेकंड वेंट्रिकल जो है, first second and third ventricle जो है वो कहाँ मौजूद होते हैं, ये मौजूद होते हैं आपके फोर ब्रेन में। ब्रेन के जो शुरू के तीन वेंट्रिकल हैं, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, ये कहाँ मौजूद होते हैं आपके फोर ब्रेन में। और जो हाइंड ब्रेन होता है उसमें फोर्थ वेंट्रिकल जो है वो मौजूद होता है। तो फोर वेंट्रिकल होते हैं, there are four ventricle in human brain, three are located in fore brain, first three are located in fore brain and fourth one is present in hind brain. Mid brain में कोई जो है वो वेंट्रिकल मौजूद नहीं होता, क्योंकि हमें पता है मिड ब्रेन जो है वो ह्यूमन के अंदर क्या होता है, रिड्यूस होता है। इसके बाद name the lobes of cerebrum, cerebrum की जो है वो लोब्स बताएं। तो मैंने आपको बताया था ये जो सेरिब्रम होता है इसकी कुछ लोब्स होती हैं, frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe, temporal lobe, ये चार जो है वो क्या है, लोब्स हैं। ये इसके आपने नाम बताने थे। Which structure are collectively called limbic system, वो कौन सी स्ट्रक्चर्स हैं जिनको मिलाकर हम लिम्बिक सिस्टम कहते हैं? तो आपको पता है ये तीन स्ट्रक्चर हो गई, hypothalamus, amygdala and hippocampus. These three structures are collectively called limbic system. इन तीन स्ट्रक्चर्स को हम क्या कहते हैं, इनको हम लिम्बिक सिस्टम कहते हैं। Write down the function of medulla oblongata, यानी जो मेडुला ओब्लोंगेटा है उसका आपने क्या लिखना है, मेडुला ओब्लोंगेटा का आपने फंक्शन लिखना है। और अगर आपको याद हो तो लास्ट टाइम मैंने मेडुला ओब्लोंगेटा का आपको फंक्शन जो है वो बताया था कि हमारे जो इमोशंस होते हैं जैसे लव हो गया, हेट हो गया, एंगर हो गया, फियर हो गया, सेक्सुअल अरोजल जो है, ये तमाम चीजों को कौन कंट्रोल करता है, इसको मेडुला ओब्लोंगेटा का ये जो है वो फंक्शन है।
What which part of fore brain act as a relay centre, यानी हमारे फोर ब्रेन का वो कौन सा पार्ट है जो रिले सेंटर का काम करता है। रिले सेंटर मतलब एक जगह की इंफॉर्मेशन दूसरी जगह पर जो है वो ट्रांसफर करता है। अगर याद हो तो मैंने आपको बताया था थैलामस। थैलामस जो है वो फोर ब्रेन का पार्ट होता है। वो बेसिकली क्या करता है, इंफॉर्मेशन जो आ रही होती है हाइंड ब्रेन से या जो इंफॉर्मेशन आ रही है मिड ब्रेन से जो इंफॉर्मेशन आ रही है उनको आगे सेरिब्रम की तरफ क्या कर देता है, ट्रांसफर कर देता है। तो मतलब हमारे फोर ब्रेन का वो कौन सा पार्ट है जो रिले सेंटर का काम करता है, तो कौन सा काम करता है, थैलामस। और अगर हम बात करें which part of brain act as relay centre, यानी आपका टोटल जो ब्रेन के पार्ट्स हैं, जिसके ब्रेन के जनरली जो पार्ट हैं, एक फोर ब्रेन है, एक मिड ब्रेन है और हाइंड ब्रेन है, तो इन तीनों ब्रेन के मेन पार्ट्स में एक फोर ब्रेन हो गया, एक हाइंड ब्रेन हो गया और इसमें एक क्या हो गया, ये मिड ब्रेन। इनमें रिले सेंटर का काम कौन करता है, तो इन तीन में से जो रिले सेंटर का काम करता है वो कौन कर रहा है, वो कर रहा है बेसिकली आपका मिड ब्रेन, जो हाइंड ब्रेन की इंफॉर्मेशन को कहाँ पहुंचा रहा है, हाइंड ब्रेन की इंफॉर्मेशन को फोर ब्रेन की तरफ पहुंचा रहा है। यानी फोर ब्रेन और जो है वो हाइंड ब्रेन को जो है वो कनेक्ट कर रहा है आपस में। कौन सा वाला पार्ट, ये बेसिकली कनेक्ट कर रहा है आपका फोर ब्रेन। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका सॉरी ये है मिड ब्रेन, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा मिड ब्रेन। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे ह्यूमन ब्रेन से रिलेटेड, और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने जनरली कुछ क्वेश्चंस लिख दिए थे और उनको यहाँ पर उनका आंसर भी मैंने दे दिया। अच्छा, अब आ जाते हैं हम किसकी तरफ, अब हम आ जाते हैं Spinal Cord की तरफ कि Spinal Cord जो है ये क्या है। तो ये देखो Spinal Cord के यहाँ पर जो मैंने पॉइंट्स लिए हैं, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स जो है वो federal board की बुक से हैं और कुछ पॉइंट जो है वो कहाँ से हैं, KPK बोर्ड जो है वो उसकी बुक से जो है वो कुछ पॉइंट्स लिए हुए हैं। तो सबसे पहले तो देख लें, spinal cord is a central cable of nervous system. हमारा जो नर्वस सिस्टम है इसका क्या है, ये सेंट्रल केबल है। अब central cable of nervous system का मतलब देखो क्या है। अब आपको मैं पहले बता चुका हूं कि हमारा जो नर्वस सिस्टम होता है, ये ह्यूमन का जो नर्वस सिस्टम होता है वो दो पार्ट पर क्या होता है, कंसिस्ट होता है। मिसाल के तौर पे जो सेंटर वाला पार्ट है जिसमें क्या आ जाता है, जिसमें आ जाता है ये आपका ब्रेन और उसके साथ ये Spinal Cord, ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम है। और Spinal Cord से कुछ नर्व्स निकल रही होती हैं इस तरह से, जिनको हम क्या कहते हैं, जिनको हम कहते हैं स्पाइनल नर्व्स, ये जो निकल रही हैं जो आपकी पूरी बॉडी में फैली हुई हैं। तो मतलब क्या है कि इन स्पाइनल नर्व से अगर कोई मैसेज जाना होगा ब्रेन की तरफ, ये जो स्पाइनल नर्व है इधर से कोई मैसेज जाना होगा अगर ब्रेन की तरफ, वो किससे मैसेज होता हुआ जाएगा, Spinal Cord से।
और अगर हमारे बॉडी के सिस्टम की तरफ कोई मैसेज ब्रेन से आना होगा तो वो भी किससे होता हुआ आएगा, Spinal Cord से। तो हम कह सकते हैं कि सेंट्रल केबल है, यानी बीच का एक तार है, एक केबल है, जो कि क्या कर रहा है, हमारे पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को किससे कनेक्ट कर रहा है, हमारे ब्रेन के साथ जो है वो कनेक्ट कर रहा है। तो Spinal Cord को इस वजह से कहा गया है central cable of nervous system, यानी नर्वस सिस्टम का क्या है, ये सेंट्रल केबल है। ब्रेन और आपके पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के दरमियान में ये सेंट्रल केबल जो है ये Spinal Cord. अब Spinal Cord के हवाले से अगर बात करें तो it is an elongated hollow and cylindrical structure. मतलब Spinal Cord की अगर हम बात करें तो Spinal Cord जो है ये मिसाल के तौर पे आपका ब्रेन का सब, ये फोर ब्रेन है, ये मिड ब्रेन है और ये क्या है, ये हाइंड ब्रेन। हाइंड ब्रेन का सबसे नीचे वाला जो पार्ट है जिसको आप मेडुला ऑब्लोंगेटा कहते हो, मेडुला ऑब्लोंगेटा से ये कॉर्ड निकलती है ऐसी, जिसको हम Spinal Cord कह रहे हैं। तो Spinal Cord क्या होती है, सबसे पहले तो देखो ये इलोंगेटेड है, ऐसे लॉन्ग स्ट्रक्चर है, तो ये क्या है, ये इलोंगेटेड है। इलोंगेटेड होने के अलावा ये होलो है। होलो मतलब क्यों कह रहे हैं, बीच में से खोखली होती है, बीच में से कैविटी होती है इसके बीच में, तो इस वजह से इसको हम क्या कह रहे हैं, इसको हम कह रहे हैं होलो एंड सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर। इसकी शेप देखेंगे तो ऐसी क्या होगी, ऐसा ये सिलेंडर की तरह है, तो इस वजह से इसको हम क्या कह रहे हैं, सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर। तो Spinal Cord की जो स्ट्रक्चर है, अगर हम स्ट्रक्चर Spinal Cord की बात करें तो ये एलोंगेटेड है, होलो है और सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर है। चलिए हम लोकेशन देख लेते हैं कि Spinal Cord की जो है वो लोकेशन जो है वो कहाँ पर होती है, Spinal Cord जो है वो किस जगह पर लोकेटेड होती है। तो Spinal Cord की अगर हम लोकेशन की बात करें तो spinal cord extend from medulla. Spinal cord जो है वो कहाँ से एक्सटेंड होती है, यानी कहाँ से स्टार्ट होती है, मेडुला ऑब्लोंगेटा से। अब मिसाल के तौर पे ये आपका फोर ब्रेन हो गया, मिड ब्रेन हो गया, ये मेडुला ऑब्लोंगेटा है। अब इस मेडुला ऑब्लोंगेटा से ये Spinal Cord स्टार्ट हुई और स्टार्ट हो गए कहाँ तक जाती है, ये जाती है आपके lumbar, lumbar vertebrae. Lumbar vertebrae आपको पता है जो आपका बेली रीजन में जो वर्टिब्रे हो, वर्टिब्रे होती हैं, आपको बताया ना, आपने पढ़ा होगा cervical vertebrae, thoracic vertebrae second chapter में, और उसके साथ क्या है ये लुम्बर वर्टिब्रे जो हमारे बेली रीजन में होती हैं। तो मतलब ये मेडुला ऑब्लोंगेटा से स्टार्ट होके कहाँ तक जाती है, ये आपके लुम्बर वर्टिब्रे तक जा रही है। क्या ये आपकी जो है वो Spinal Cord यहाँ से, मतलब थोरेसिक वर्टिब्रे से शुरू हुई और ये लुम्बर वर्टिब्रे पे के तक जो है वो क्या है, ये गई है। अच्छा, lying in the neural canal of vertebrae, मिसाल के तौर पे ये हम वर्टिब्रे हैं, जैसे 33 वर्टिब्रे होती हैं, आपको पता है ना, इस तरह से हमारे पास वर्टिब्रल कॉलम में कितनी वर्टिब्रे हैं, 33 वर्टिब्रे। अब इन वर्टिब्रे की बीच वाली जो खाली कैनाल है, ये बीच में जो खाली कैनाल नजर आ रही है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं neural canal. इसको क्या कह रहे हैं, neural canal. तो ये Spinal Cord किसमें से गुजरती है, ये Spinal Cord मिसाल के तौर पे अगर ये रेड कलर की Spinal Cord है तो ये किसमें से गुजर रही है, ये गुजर रही है neural canal में से। अब देखें अगर मैं इसको एक ये, ये एक आपका वर्टिब्रल कॉलम है। वर्टिब्रे, वर्टिब्रल कॉलम का एक क्या है, ये वर्टिब्रे है। अब मैं कहता हूँ कि ये जो बीच में इसके कैविटी है इसको मैं neural canal कह रहा हूँ। तो ये जो Spinal Cord है किसमें से गुजरती है, Spinal Cord गुजरती है इस neural canal में से। ये एक वर्टिब्रे के neural canal में से गुजरी, दूसरे वर्टिब्रल कॉलम, तो इस तरीके से वर्टिब्रल कॉलम के ये neural canal से जो है वो गुजरती है। तो ये हमने बात कर ली इसकी लोकेशन की। तो इसकी लोकेशन की अगर हम बात करें तो जो है Spinal Cord स्टार्ट कहाँ से होती है, हमारे नेक में जो ये मेडुला ऑब्लोंगेटा से स्टार्ट होती है और कहाँ तक हमारे जो लुम्बर वर्टिब्रे हैं यानी बेली रीजन की जो वर्टिब्रे हैं यहाँ तक जो है ये जाती है। और कहाँ से गुजर रही होती है, ये neural canal से गुजर रही होती है। चले हम बात कर लेते हैं स्ट्रक्चर की कि Spinal Cord की जो है वो स्ट्रक्चर किस तरह की होती है। <clears throat> सबसे पहले तो ये देखें, आ, मिसाल के तौर पे ये मैं अगर इस तरह से एक Spinal Cord को जो है वो ड्रा करूं, ये आपका ब्रेन है और ब्रेन में से ये Spinal Cord निकल रही है। अब मैं अगर इस Spinal Cord का एक क्रॉस सेक्शन यूं काट लूं, ऐसे ट्रांसवर्स सेक्शन या इसका एक क्रॉस सेक्शन ले लूं, ऐसे मैंने कट कर दिया, ऐसे मैंने इसको ये कट किया। तो इसको कट कर, अगर मैं कट कर लेता हूं तो ये जो बैक वाला इसका साइड होगा, इसका जो बैक का साइड है इसको कहेंगे डोर्सल साइड। ये Spinal Cord का कौन सा साइड होगा, डोर्सल साइड। और ये जो आपके फेस की तरफ, आपके फेस की तरफ जो Spinal Cord का साइड है इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे वेंट्रल साइड। पहले तो ये बात याद रख लें, इसका ये वेंट्रल साइड है और ये डोर्सल साइड है। अब क्या होता है कि जो Spinal Cord है, Spinal Cord के जो सेंटर वाला जो रीजन होता है, ऐसे मैं ये सेंटर का रीजन बना देता हूँ, ये सेंट्रल रीजन, इंग्लिश का लेटर एच शेप का है या इसको आप कह लें कि ये बटरफ्लाई शेप का जो है। तो ये जो होता है सेंट्रल वाला रीजन जो किस कलर का होता है, जो ग्रे कलर का होता है। ये किस कलर का होता है, ये ग्रे कलर का होता है। और इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं grey matter. इसको क्या कहते हैं, इसको हम grey matter कहते हैं इनसाइड। और इसके एतराफ में जो होता है ये, यहाँ पर इसके एतराफ में ये जगह जो है, ये बाहर वाला जो एरिया होता है, पेरीफेरी वाला जो एरिया होता है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं white matter. ये क्या है, ये white matter है। और बीच वाला जो बटरफ्लाई शेप का है इसको क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं grey matter. एक white matter है और एक क्या है, grey matter. अब white matter वाइट क्यों होता है और grey matter ग्रे क्यों होता है, तो देखो अब एक बात आप याद रखो, जहां पर भी न्यूरॉन की सेल बॉडी ज्यादा मौजूद होती हैं तो वो कैस, वो एरिया जो है वो किस कलर का हो जाता है, ग्रे कलर का। जैसे हमारे सेरिब्रम का ऊपर वाला हिस्सा जो है वो किस कलर का था, ग्रे कलर का था। सेरिब्रल कॉर्टेक्स जो है वो किस कलर का होता है? ग्रे कलर का होता है। वो क्यों ग्रे कलर का होता है? क्योंकि उसमें न्यूरॉन की क्या मौजूद होती हैं? सेल बॉडीज मौजूद होती हैं। और नीचे वाला एरिया जो है वो व्हाइट कलर का होता है। और व्हाइट वाला जो एरिया होता है वो क्यों व्हाइट एरिया होता है? क्योंकि उसके अंदर माइलिनेटेड पार्ट होता है। न्यूरॉन का जैसे एक्सोन्स जो होते हैं वो क्या होते हैं? माइलिनेटेड होते हैं। तो वहाँ एक्सोन्स जहाँ ज्यादा मौजूद होंगे तो वो एरिया कैसा हो जाएगा? वो व्हाइट कलर का हो जाता है। तो दो तरह के दो पार्ट हो गए, एक grey matter हो गया और एक क्या हो गया? White matter. तो चलें इधर देख लेते हैं। आपकी बुक में जो तस्वीर दी हुई है उसको मैं जो है यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये देखें, ये आपकी बुक के अंदर जो है वो Spinal Cord की जो है ये तस्वीर दी हुई है। तो मिसाल के तौर पे ये Spinal Cord है, इसका ऐसे क्रॉस सेक्शन लिया हुआ है, ये ये क्रॉस सेक्शन है। इसका डोर्सल साइड पीछे की तरफ बनाया हुआ है। डोर्सल साइड मतलब ये आपका बैक वाला साइड है और ये आपका फ्रंट साइड है। तो ये साइड जो है वो डोर्सल हो गया, ये वाला साइड जो है वो Spinal Cord का डोर्सल साइड हो गया, और ये कौन सा साइड हो गया? ये वेंट्रल साइड हो गया। बीच में आप देखें तो ये आपको जो स्ट्रक्चर नजर आ रही है ये ग्रे कलर की, तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं grey matter. और ये इस तरफ जो नजर, इसके पेरीफेरी में जो आपको थोड़ा सा ब्राउन शेड नजर आ रहा है, ये क्या है? ये बेसिकली white matter है। इस एरिया को हम क्या कहते हैं? White matter कहते हैं। तो चलें देखते हैं आपकी बुक में क्या लिखा हुआ है इसके स्ट्रक्चर के हवाले से। A transverse section of adult spinal cord shows, यानी अगर आप जो एडल्ट Spinal Cord होता है, किसी एडल्ट पर्सन की आप Spinal Cord लेंगे और उसका ट्रांसवर्स सेक्शन मतलब क्रॉस सेक्शन लेंगे तो उसमें आपको ये पोर्शन नजर आएगा। एक तो आप white matter in the periphery, यानी इसकी जो पेरीफ्री है, पेरीफ्री मतलब आप कह रहे हो इसकी सराउंडिंग जो इसके किनारे हैं, यहाँ पर आपको क्या नजर आएगा? यहाँ पर नजर आएगा white matter. देखें ये भी white matter है, ये भी white matter है, और ये भी क्या है? ये भी white matter है। तो इसकी पेरीफ्री में आपको क्या नजर आ रहा है? इसकी पेरीफ्री में आपको white matter नजर आ रहा है। और grey matter इनसाइड, और अंदर की तरफ आपको ये क्या नजर आ रहा है? यहाँ पर अंदर देखें तो ये grey matter मौजूद है। इसके अलावा a tiny central canal filled with CSF at its center, और इसके बिल्कुल सेंटर में आप देखें यहाँ पर ये, ये क्या मौजूद है? ये सेंट्रल कैनाल मौजूद है। और इस सेंट्रल कैनाल में क्या भरा हुआ होता है? इसमें भरा हुआ होता है सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो है वो इसमें भरा हुआ होता है। तो अब अगर आप Spinal Cord के अगर हम अब यहाँ पर मेन पार्ट देखें तो सबसे पहले इसका पास जो है वो क्या है? ये बाहर वाला हिस्सा जो है ये क्या कहला रहा है? ये कहला रहा है white matter. ये सेंटर के अंदर जो बटरफ्लाई शेप का नजर आ रहा है, ये इंग्लिश के लेटर एच की शेप का जो नजर आ रहा है, ये कौन सा मैटर है? ये है grey matter. और grey matter के अंदर आपको ये जो कैनाल नजर आ रही है, बीच में कैविटी नजर आ रही है, इसको हम क्या कहते हैं? सेंट्रल कैनाल। और ये किससे भरी हुई होती है? सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड से भरी होती है। हम कहते हैं ना कि spinal cord solid, spinal cord और ब्रेन सॉलिड नहीं है, वो इसी वजह से सॉलिड नहीं है कि इसके बीच में क्या है, कैविटी जो है ये मौजूद है।
अच्छा, ये तो हो गया इसके मेन पार्ट। इसके बाद थोड़ी आगे बात कर लेते हैं। Grey matter is shaped like a letter H और और अ बटरफ्लाई। मतलब grey matter की जो आपको शेप नजर आ रही है वो किस शेप का नजर आ रहा है आपको, ये देखें grey matter just like a shape of English letter H, यानी इंग्लिश का जो लेटर एच है उसकी शेप का नजर आ रहा है, ये ऐसे एच लेटर। या फिर आप देखें तो इसके ऐसे विंग्स जो है नजर आ रहे हैं किस तरीके का, ये बटरफ्लाई शेप का नजर आ रहा है। तो इसकी शेप जो है वो इंग्लिश लेटर एच या किस तरह की है, बटरफ्लाई शेप की है। The grey matter consist of neuron cell bodies. अब मैंने आपको बताया कि grey matter के अंदर जो है वो क्या मौजूद होती है, न्यूरॉन की सेल बॉडीज मौजूद होती हैं। इसके अलावा अगर फाइबर भी मौजूद होगा तो वो कौन सा होगा, non myelinated part of the fibres. अब आपको पता है न्यूरॉन के फाइ-, वो फाइबर्स जिस तरीके से ज्यादातर जो मल्टी, मल्टीपोलर न्यूरॉन्स होते हैं उनके जो डेंड्राइट्स होते हैं वो नॉन माइलिनेटेड होते हैं। तो कह रहा है कि इसके अंदर ये जो आपको grey matter है, grey matter ग्रे क्यों होता है, grey matter ग्रे क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पर न्यूरॉन की क्या मौजूद होती हैं, सेल बॉडीज मौजूद होती हैं। और सेल बॉडीज के साथ न्यूरॉन का क्या अगर फाइबर्स भी मौजूद होते हैं, न्यूरॉन के अंदर से जो फाइबर्स निकल रहे होते हैं, आपको पता है एक फाइबर को हम डेंड्राइट्स कहते हैं और दूसरे फाइबर्स वो होते हैं जिनको हम एक्सॉन कहते हैं। तो कह रहा है कि इसके ऊपर इन, इन न्यूरॉन इसके अंदर जो है वो grey matter के अंदर न्यूरॉन की ज्यादातर सेल बॉडीज मौजूद होती हैं और फाइबर्स भी कौन से मौजूद होते हैं जो नॉन माइलिनेटेड होते हैं, यानी जिनके ऊपर माइलिन शीट नहीं चढ़ी होती। आपको पता है अगर माइलिन शीट से कवर होगा तो माइलिन शीट का कलर कैसा होता है, व्हाइट होता है। White matter is made up of bundle of myelinated fibre. और white matter जो बना हुआ होता है वो वो किसका बना हुआ होता है, माइलिनेटेड फाइबर्स का बना होता है। और माइलिनेटेड फाइबर मतलब उसमें ज्यादातर एक्सॉन्स होते हैं, और आपको पता है एक्सॉन जो है वो माइलिनेटेड होते हैं, यानी ज्यादातर एक्सॉन्स के ऊपर माइलिनेट की जो है वो लिपिड्स की एक लेयर चढ़ी होती है जिसको आप क्या कहते हो, माइलिन कहते हो। Several pair of spinal nerves originate from ventral horn and dorsal horn of grey matter. अब आप इधर देखो, ये grey matter है, तो grey matter का ये वाला जो एरिया है, ये एरिया, इसको क्या कह रहे हैं, इसको कह रहे हैं डोर्सल हॉर्न। ये लिखा हुआ भी है यहाँ पर, इसको क्या कह रहे हैं, इसको हम डोर्सल हॉर्न कह रहे हैं। ये डोर्सल साइड पर है, और यहाँ वाली साइड पर जो है इसको हम क्या कह रहे हैं, इसको हम कह रहे हैं वेंट्रल हॉर्न। अब ये डोर्सल हॉर्न और ये जो वेंट्रल हॉर्न है, इससे क्या निकलती हैं, इससे निकलती हैं स्पाइनल नर्व। इससे क्या निकलती हैं, स्पाइनल नर्व। इसको पहले थोड़ा इस तरह से समझ लो, मैं आपको इस तरह से पहले ये चीज आपको यहाँ पर समझा देता हूँ कि क्या है ये डोर्सल नर्व। और अब इधर देखो, मिसाल के तौर पे ये किसी ह्यूमन का ब्रेन है, ये एक ब्रेन है।
ब्रेन से निकल रही है ये Spinal Cord, ये ब्रेन है और ब्रेन से निकल रही है ये Spinal Cord. अब Spinal Cord के अंदर जो है ये, अगर इसको क्रॉस सेक्शन इसका कट करेंगे तो इसमें ये grey matter है और grey matter के सराउंडिंग में क्या है, ये white matter है। इस तरह से ये कुछ होता है इसके अंदर। अब क्या होता है, जब कोई इंफॉर्मेशन, मिसाल के तौर के अब पे अगर आपके यहाँ पर कोई मक्खी या कोई चीज बैठ जाती है आपके यहाँ पर, यहाँ पर आपके हैंड पर यहाँ पर कोई चीज बैठ गई है, अब क्या होगा, सेंसरी न्यूरॉन मैसेज लेके जाएंगे किसकी तरफ, ये सेंसरी न्यूरॉन का डेंड्राइट मैसेज लेके जाएगा किसकी तरफ, आपके Spinal Cord की तरफ। ये Spinal Cord की तरफ क्या लेकर आ गया, ये मैसेज लेके चला गया। अब देखो क्या होता है कि ये जो सेंसरी न्यूरॉन का जो, ये मिसाल के तौर पे यहाँ ये सेंसरी न्यूरॉन है, ये सेंसरी न्यूरॉन का जो डेंड्राइट है ये मैसेज लेकर आया और ये कहाँ तक चला गया, ये आ गया किसके अंदर, grey matter की तरफ। आपको पता है कि सेंसरी न्यूरॉन के अंदर जो है वो एक ही डेंड्राइट होता है और एक ही एक्सॉन होता है। तो ये देखो ये यहाँ तक इसका क्या है, ये डेंड्राइट है। फिर इस जगह पर सेंसरी न्यूरॉन की सेल बॉडीज हैं, एक तो सेंसरी न्यूरॉन नहीं होगा, एक से ज्यादा होंगे, तो यहाँ बहुत सारी क्या होंगी, सेल बॉडीज होंगी। और ये सेंसरी न्यूरॉन के क्या है, एक्सॉन है, और ये एक्सॉन कहाँ चले जाएंगे, ये चले जाएंगे किसके अंदर, ये चले जाएंगे grey matter में। फिर grey matter में ये सिनेप्स करेगा दूस-, दूसरे न्यूरॉन की सेल बॉडीज से, और दूसरे न्यूरॉन की सेल बॉडीज से ये फिर मैसेज कहाँ चला जाएगा, ये मैसेज चला जाएगा किसकी तरफ, ये आपके ब्रेन की तरफ मैसेज चला जाएगा। इसको इस तरफ से इस तरह से यहाँ पर देख लें, यहाँ से ये मैसेज चला गया आपके ब्रेन में। अब आपके ब्रेन में जो ये मैसेज गया तो आपके ब्रेन का जो सेरिब्रम है, और सेरिब्रम का भी जो है वो सेरिब्रल कोर्टेक्स वाले एरिया में ये मैसेज गया, यहाँ पर ये मैसेज चला गया। अब ये मैसेज जब चला गया तो अब यहाँ पर एक दूसरे न्यूरॉन होंगे जिनको आप कहते हो इंटर न्यूरॉन। अब इंटर न्यूरॉन डिसाइड करेंगे कि अब क्या करना है। ये मक्खी अगर बैठी हुई है तो वो डिसाइड, इंटर न्यूरॉन बताएगा कि आपके पास ये कौन सी चीज है। इंटर न्यूरॉन इसको जो है वो कंक्लूड करेगा या इसकी प्रोसेसिंग करेगा इस मैसेज की जो सेंसरी न्यूरॉन लेकर आए हैं। फिर आपने इस मक्खी को जो है वो थोड़ा सा अपने हाथ को झटका देकर उड़ा देना है या अपना दूसरा हाथ इस्तेमाल करना है। इसका मैसेज कौन देगा, इसका मैसेज देगा जो है वो ये जो इंटर न्यूरॉन इस को मैसेज जो है वो ट्रांसफर करेंगे। और इंटर न्यूरॉन किसको मैसेज दे देंगे, इंटर न्यूरॉन मैसेज दे, दे, दे देंगे आपके मोटर न्यूरॉन को। और मोटर न्यूरॉन फिर आएगा, और मोटर न्यूरॉन अगर इधर से ही आकर फिर ये आपके हाथ को जो है वो मैसेज देगा कि थोड़ा सा आप अपने हाथ को ऐसे झटका दें, हिलाएं, तो ये मक्खी खुद ही यहाँ से क्या होगी, उड़ जाएगी। तो अब क्या होगा, अगर इस तस्वीर को देखो यहाँ पर, तो अब मैसेज आएगा किससे, अब मैसेज आएगा किससे, मोटर न्यूरॉन से। अब मोटर न्यूरॉन जो मैसेज लेकर आएंगे वो भी कहाँ आएगा, grey matter में। लेकिन grey matter में ये मैसेज जो है वो डोर्सल साइड से नहीं जाएगा। अब ये मोटर न्यूरॉन जो है वो वेंट्रल साइड से वेंट्रल साइड से ये जो है मैसेज ले, वेंट्रल जो हॉर्न है ना, ये grey matter का वेंट्रल जो हॉर्न है, यहाँ से मैसेज लेके जाएगा किसकी तरफ, आपके ये हाथ की तरफ। तो अब एक बात देखो, ये जो आपका Spinal Cord है उसमें ये डोर्सल हॉर्न और ये वेंट्रल हॉर्न, डोर्सल हॉर्न से जो है ये एक dorsal root निकल रही है और वेंट्रल हॉर्न से जो है वो स्पाइनल नर्व की कौन सी रूट निकल रही है, वे-, वे-, ventral root. और ये ventral root और dorsal root आगे चलकर ऐसे मिल जाते हैं आपस में। आगे चलकर क्या होता है, ये आपस में मिल जाते हैं। आप इधर देख लो, ये dorsal root यानी ये वें-, ये dorsal root और ये वाली कौन सी है, ये है ventral root. ये दोनों आपस में क्या है, आगे चलकर क्या मिल जाएंगे और मिलकर क्या बना लेंगी, ये बना लेंगी स्पाइनल नर्व। ये क्या बना लेंगी, ये स्पाइनल नर्व। और स्पाइनल नर्व के अंदर दोनों ही किस्म के न्यूरॉन होंगे, इसमें सेंसरी न्यूरॉन भी होंगे और इनमें क्या होंगे, मोटर न्यूरॉन भी होंगे। ये, ये रेड से सेंसरी न्यूरॉन को शो कर रहा हूँ, ये ब्राउन से मैंने मोटर न्यूरॉन को शो किया। लेकिन एक बात आपने याद रखनी है कि जब से-, सेंसरी न्यूरॉन मैसेज लेके जाएंगे, जब सेंसरी न्यूरॉन मैसेज लेकर जाएंगे तो वो डोर्सल साइड से लेके जाएंगे Spinal Cord में, और मोटर न्यूरॉन जब ब्रेन से मैसेज लेकर आएंगे, मोटर न्यूरॉन जब ब्रेन से मैसेज लेकर आएंगे तो वो मोटर न्यूरॉन किधर से लेकर आएंगे, वो वेंट्रल साइड से लेकर आएंगे, ventral root से। तो बताने का मकसद आपको सिर्फ ये था कि ये जो हमारी, अ, मिसाल के तौर पे यहाँ पर मैं इसको एक दफा फिर ड्रा कर रहा हूँ, Spinal Cord का जो है वो एक क्रॉस सेक्शन। तो अब ये बटरफ्लाई शेप का जो है ये grey matter है, grey matter के ये जो डोर्सल साइड है, डोर्सल हॉर्न से ये dorsal root निकली और वेंट्रल हॉर्न से क्या निकली है, ventral root. Ventral root और dorsal root आगे चलकर क्या होंगी, आपस में मिल जाएंगी। अब एक बात आपने याद रखनी है कि जब भी Spinal Cord की तरफ कोई मैसेज जाता है, सेंसरी न्यूरॉन लेके जाते हैं तो वो dorsal root से लेके जाएंगे, और जब मैसेज वापस आता है ब्रेन से बॉडी की तरफ तो वो किससे आएगा, वो ventral root से आएगा। मतलब ऐसे समझ लें कि ये दो दरवाजे हैं, एक दरवाजा जो है वो बैक साइड पर है और एक दरवाजा जो है वो किस किस साइड पर है, फ्रंट पर। एक पीछे की तरफ दरवाजा है और एक क्या है, आगे की तरफ दरवाजा है। पीछे वाले दरवाजे से इंफॉर्मेशन जा रही है पूरी बॉडी से ब्रेन की तरफ, और ये जो आगे वाला दरवाजा है इससे इंफॉर्मेशन क्या है, वापस आ रही है। और ये वाली जो जगह, ये जो तो फूला हुआ हिस्सा जो नजर आ रहा है आपको, इसको कहते हैं dorsal root ganglion. देखो गैंग्लियन का मतलब क्या होता है, आपकी न्यूरॉन की जो सेल बॉडीज होती हैं, सेंसरी न्यूरॉन की सेल बॉडीज, वो सब यहाँ पर मौजूद होती हैं, जिसकी वजह से ये थोड़ा फूल जाता है हिस्सा। इस वजह से इसको हम क्या कहते हैं, dorsal root ganglion कहते हैं।
तो यहाँ पर हम बात कर रहे थे, यहाँ पर I think आपको क्लियर हो गया होगा कि ये वेंट्रल एंड डोर्सल हॉर्न क्या है। तो several pair of spinal nerves originate from ventral and dorsal horn of grey matter. तो grey matter का जो वेंट्रल हॉर्न है और डोर्सल हॉर्न है, इससे जो है वो स्पाइनल नर्व्स निकलती हैं। पहले dorsal root और ventral root निकलती हैं और वो डोर्सल और ventral root मिलकर आपस में क्या बना लेती हैं, ये स्पाइनल नर्व बना रही हैं। इसके बाद कहता है कि dorsal root of spinal nerve also contain ganglia, यानी स्पाइनल नर्व की जो ये dorsal root होती है, यहाँ पर आप देखें ये वाली जगह जो है वो Spinal Cord की ये dorsal root है, इस जगह को आप कह रहे हो Spinal Cord की ये dorsal root. तो Spinal Cord की जो dorsal root है यहाँ पर गैंग्लिया भी मौजूद है, और गैंग्लिया मैंने आपको बताया था कि स्पाइनल नर्व्स की सेल बॉडी जहाँ जमा होती हैं उस एरिया को हम क्या कहते हैं, उसको हम गैंग्लियन कहते हैं। Ganglia present just beside the spinal cord, यानी Spinal Cord के जस्ट करीब ही करीब जो है ये मौजूद होती है। Arrangement of grey and white matter in brain is opposite to the to that of spinal cord. अब देखो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये है कि जो white matter और ग्रे grey matter है ना, अगर आप ब्रेन और Spinal Cord में कंपेयर करो तो ब्रेन के अंदर क्या होता है कि जो ब्रेन है, ब्रेन का जो सेरिब्रम होता है उसकी अगर आप बात करो तो ब्रेन का सेरिब्रम में जो है वो grey matter बाहर की तरफ होता है। ये grey matter कहाँ होगा, बाहर की तरफ आउटर साइड पर, और white matter कहाँ होगा, इनर साइड पर। ये white matter कहाँ है, ये इस जगह पर है, और grey matter कहाँ है, ये आउटसाइड पर है। लेकिन अगर आप यहाँ Spinal Cord की बात करो, ये जो Spinal Cord है तो इसमें grey matter जो है वो इनर साइड पर है और white matter जो है वो कहाँ है, आउटर साइड पर है। मतलब दोनों के अंदर grey matter और white matter जो है वो क्या है, अपोजिट साइड पर है। इसमें आउटर साइड पर है और इसमें grey matter इनर साइड पर। इसमें white matter इनर साइड में है तो यहाँ कहाँ पर है, आउटर यानी पेरिफेरल साइड पर मौजूद है। तो ये बात का ये जो सेंटेंस है इसका मतलब यही है, arrangement of grey and white matter in brain is opposite to that of spinal cord. इसके बाद फंक्शंस क्या होते हैं Spinal Cord के, ये आपकी KPK board की बुक में फंक्शन अलहदा से दिए हुए हैं। Many reflex reflex actions involving body structures below the neck region, मतलब हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे रिफ्लेक्स एक्शन होते हैं। मिसाल के तौर पे रिफ्लेक्स एक्शन में पहले लेक्चर दे चुका हूँ रिफ्लेक्स एक्शन के हवाले से। The action which occur at once without the will of an organism, अचानक से जो इनवॉलेंट्री एक्शन हो जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। मिसाल के तौर पे मैंने आपको बताया था जैसे हमारा हाथ किसी गर्म चीज पर लग जाता है, किसी हॉट ऑब्जेक्ट पे लगता है, तो फौरन अब अपना हाथ हटा लेते हैं। तो इसमें क्या होता है कि Spinal Cord जो है वो ये स्पाइनल नर्व मैसेज लेके जाता है, और ये मैसेज क्या होता है, ये ये जो है वो Spinal Cord से ही फौरन क्या आ जाता है, Spinal Cord से ये मैसेज फौरन वापस आ जाता है और उस वक्त फौरन रिस्पॉन्स शो होता है और अपना हाथ हटा लेते हो। इसको हम क्या कह रहे हैं, ये एक एग्जाम्पल है किसकी, रिफ्लेक्स एक्शन की। लेकिन ये मैसेज जो है वो ब्रेन तक नहीं गया, ये Spinal Cord से ही वापस आ गया। तो इसका मतलब हमारे बहुत सारे रिफ्लेक्स एक्शन ऐसे हैं जिनको कौन कंट्रोल करती है, आपकी Spinal Cord कंट्रोल करती है। और कौन सा वाला रीजन होता है, नेक रीजन। यहाँ से जो मैसेज है यही नेक रीजन से जो है वापस आ गया। इसके अलावा conducting sensory impulse from skin and muscles to the brain, यानी हमारी स्किन पर अगर कोई इन्फेक्शन हो गया, कोई प्रॉब्लम आया, आपके मसल्स के अंदर अगर कोई प्रॉब्लम है, तो फौरन ये मैसेज जो है वो कहाँ चला जाएगा, आपके स्किन और मसल से ये मैसेज सेंसरी न्यूरॉन जो है वो किसकी तरफ लेके चले, आ, किसकी तरफ जो है लेके जाएंगे, Spinal Cord की तरफ। और Spinal Cord इस मैसेज को कहाँ भेज देगी, आपके ब्रेन की तरफ। यानी हमारा जो स्किन और मसल्स में से जो मैसेज होता है ब्रेन की तरफ जो है वो कौन भेजेगा, आपकी नर, आपकी जो है वो Spinal Cord. इसके अलावा हमारे ब्रेन से जो मैसेज आ रहे होते हैं हमारे मसल्स की तरफ, स्पेशली हमारे नेक और लिम्स के जो मसल्स होते हैं जिनको हम मूव्स करा करा रहे होते हैं, ज्यादातर हाथों के मसल्स और पैरों के जो मसल्स हैं वो किसके मसल्स हैं, वो लिम्स के मसल्स हैं। तो हमारे जितने मसल्स होते हैं उनको जो मैसेज आता है वो किसकी तरफ से आता है, वो आता है बेसिकली जो है वो, वो भी Spinal Cord से होता हुआ आता है। यानी हमारी बॉडी की तरफ जो इन्फॉर्मेशन आ रही है और हमारी बॉडी से जो इन्फॉर्मेशन जा रही है वो किसके थ्रू है, वो जो है Spinal Cord के थ्रू है। अच्छा, कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी भी होती हैं जो जिनमें Spinal Cord इन्वॉल्व नहीं होता। अब मिसाल के तौर पे आप देखो कि आप कुछ देखते हो तो ये मैसेज डायरेक्ट जो है वो यहाँ से आपके ब्रेन में चला जाता है, इसमें Spinal Cord जो है वो इन्वॉल्व नहीं हुआ। आपको आगे बताऊंगा, इनको हम क्रेनियल नर्व्स कहते हैं, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो आज जो मैंने बात की, तो today I told you about Spinal Cord. तो what I told you about spinal cord, that spinal cord act as a central cable, यानी सेंट्रल केबल है, हमारे बीच का एक तरीके से जो है वो कनेक्शन है किसके अंदर, हमारे नर्वस सिस्टम के अंदर, हमारे पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को हमारे ब्रेन के साथ जो अटैच कर रहा है, सेंट्रल जो केबल है जो which connect our peripheral nervous system to the brain is spinal cord. और इसकी अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो Spinal Cord इलोंगेटेड होता है। ब्रेन आपको देखो, ब्रेन तो इलोंगेटेड नहीं है, Spinal Cord क्या है, ये इलोंगेटेड है, होलो है। ब्रेन भी होलो होता है, Spinal Cord भी क्या है, होलो है। और अगर आप इसकी शेप देखो तो इसकी शेप ऐसी सिलेंड्रिकल होती है। तो हम कह सकते हैं it is the spinal cord is elongated, hollow and cylindrical structure. Where it is located, मतलब लोकेटेड कहाँ पर है, ये कहाँ से स्टार्ट होता है, तो ये हमारा जो मेडुला ऑब्लोंगेटा है यहाँ से ये स्टार्ट होती है Spinal Cord. और जो हमारे लुम्बर वर्टिब्रे होते हैं, मतलब ये जो आपका बेली रीजन की तरफ जो वर्टिब्रे होते हैं वहां तक जो है ये जाता है। और ये जो आपकी जो वर्टिब्रल कॉलम होते हैं इनके बीच में जो कैनाल्स हैं, खाली कैविटी है जिसको हम neural canal कहते हैं, इस neural canal के अंदर से Spinal Cord गुजरती हुई जाती है।
अच्छा, इसके बाद अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर के अंदर मैंने आपको कहा था तीन, तीन मेन पार्ट हो गए, एक white matter हो गया, एक grey matter हो गया और एक क्या हो गया, central canal. This is white matter, this one is, this one is white matter, this one is white matter and this is grey matter and this one is central canal. After that I also told you that, uh, the shape of grey matter is H shape और butterfly shape. और ये जो स्पाइनल नर्व निकल रही होती हैं, देखो Spinal Cord से जो नर्व्स निकलती हैं, नर्व्स बेसिकली होती क्या है, असल में क्या होता है कि ये जो आपका, ये जो आपके होते हैं ना सेंसरी न्यूरॉन और मोटर न्यूरॉन है, मिसाल के तौर पे ये सेंसरी, ये रेड कलर से शो कर देता हूँ, ये इसमें एक रेड सेंसरी न्यूरॉन है और ये जो मैं इसको ग्रे कलर से शो, ये ब्राउन से शो कर देता हूँ, ये मोटर न्यूरॉन है। तो आपके ये जो सेंस मोटर न्यूरॉन होते हैं और जो सेंसरी न्यूरॉन होते हैं, इनके ऊपर ऐसे कनेक्टिव टिश्यू की एक लेयर चढ़ी होती है ऊपर से। अब इसको हम क्या कहेंगे, इस पूरी स्ट्रक्चर को हम कहेंगे नर्व। इस स्ट्रक्चर को हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे नर्व। ये दोनों ही साथ होते हैं, मोटर न्यूरॉन भी है और सेंसरी न्यूरॉन। लेकिन जब ये Spinal Cord के करीब आते हैं ना, तो यहाँ से इनका रास्ता चेंज होता है। सेंसरी न्यूरॉन जो मैसेज लेके आएगा जाएगा वो dorsal root यानी बैक डोर, पीछे वाले दरवाजे से, और जो मोटर न्यूरॉन जो ब्रेन से आ रहे होंगे वो कहाँ से आएंगे, वो बेसिकली जो आएंगे वो आते हैं किससे, ये फ्रंट डोर से, यानी सामने वाले दरवाजे से, जिसको हम कह रहे हैं ventral root. और जो dorsal root होती है वहां पर आपको गैंग्लियन नजर, ये डोर्सल गैंग्लियन नजर आएगा, जबकि ventral root पर ये आपको नजर नहीं आता। तो ये हमारी जो है ये कहती हैं स्पाइनल नर्व। अभी डिस्कस करूंगा, कुछ स्पाइनल नर्व होती हैं, कुछ क्रेनियल नर्व भी होती हैं। क्रेनियल नर्व मैं आपको बाद में बताऊंगा, जो डायरेक्ट ब्रेन से जो है वो अराइज होती हैं। So it was all about, about the structure and function of spinal cord.